सो, अभी तक मैंने इस यूट्यूब चैनल पे काफी ज्यादा स्टॉक trading स्ट्रेटेजीज अपलोड कर दी है। इन सभी स्ट्रेटेजीज में एक चीज कॉमन होती है कि अगर आपको candlesticks की नॉलेज नहीं है तो आप उस स्ट्रेटेजी में अच्छे से काम नहीं कर पाओगे, क्योंकि candlesticks या फिर आप देखोगे तो मेरी सभी स्ट्रेटेजी में मैंने आपको चार्ट्स के बारे में बताया है कि अगर आपको पैसा बनाना है तो आपको चार्ट्स रीडिंग आनी चाहिए। अब चार्ट्स के अंदर अगर आप एक चीज देखते हो क्या कॉमन है, कैंडल्स, कि इन कैंडल से मिलके ही चार्ट बनता है। तो अगर आप इन candlestick की नॉलेज नहीं रखते हो ना तो आप अच्छे से पैसा नहीं बना पाओगे। और मैंने आज तक कभी वीडियो बनाई भी नहीं है कैंडल्स के ऊपर मेनली because आप लोग डिमांड ही नहीं करते। बट अब ये टाइम है candlestick को सीखने का। मुझे पता है आप में से काफी लोगों को candlesticks के बारे में नॉलेज होगी, बट स्टिल आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना, बिकॉज मैं आपको एक ऐसा प्लेटफॉर्म दूंगा इस वीडियो में जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, जिसमें आप अगर मान लो आपने एक कैंडल सर्च कर ली कि मेरे को तो बुलिश एंगल्फिंग कैंडल चाहिए, तो वो आपको उसी बुलिश एंगल्फिंग वाले सभी स्टॉक्स आपको प्रोवाइड कर देगा। अगर आपने बोला कि मेरे को हैमर वाले कैंडल चाहिए, हैमर वाले चार्ट्स चाहिए, हैमर वाले स्टॉक चाहिए, तो जिन जिन स्टॉक में भी हैमर कैंडल बन रही होगी आपके वो स्टॉक आ जाएंगे। तो इसलिए बहुत मेनली बहुत शानदार वीडियो होने वाली। सबसे पहले हम बेसिक्स ऑफ candlestick समझते हैं। देखो candlestick कितना बड़ा टॉपिक है कि अगर, अगर मैं आपको तीस दिन भी सिखाऊं ना तो भी ये पूरा नहीं हो सकता, बट हम इसके मेन मेन पॉइंट्स को जानेंगे। तो हम इससे तीन पॉइंट को आज इस वीडियो में कवर करेंगे, और अगर मेरे को लगता है कि और भी कुछ सिखाना है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, मैं फर्दर वीडियोस में आपको सिखा दूंगा। सबसे पहला जो पॉइंट हमें जानने वाला है वो मेरे हिसाब से हो जाता है फॉर्मेशन ऑफ कैंडल, कि कैंडल बनती कैसे है, कैंडल की बनावट किस तरीके से होती है। उसके बाद में जो सेकंड पॉइंट मुझे लगता है सिखाने वाला वो है टाइप्स ऑफ कैंडल्स, कि कितने प्रकार की कैंडल्स होती हैं। देन लास्ट में आता है टाइम फ्रेम ऑफ candlesticks. अगर आपने तीन चीज समझ लेना तो आप कैंडल्स को माहिर कर लोगे और आप candle trading सीख जाओगे। अब बिना किसी तरीके वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले समझते हैं जो ये कैंडल है ये मोमबत्ती वाली कैंडल नहीं है, जो ये बार्स होते हैं ना चार्ट्स के अंदर, इन्हीं को हम कैंडल्स बोलते हैं। नंबर सेकंड चीज, ये यूज क्यों आती है? ये यूज होती है track market prices and daily momentum. अब ये इसलिए यूज होती है कि अगर मान ले आपको पास्ट का कोई डाटा देखना है कि उस टाइम पे उस चीज का क्या भाव था। फॉर एग्जांपल मैं आपसे पूछ रहा हूं कल बैंक निफ्टी में ग्यारह बजे बैंक निफ्टी कहां चल रही थी, तो आप कैसे बताओगे? आप सिंपली बैंक निफ्टी का पहले चार्ट खोलोगे, ठीक है, फिर वहां पे आप कोई टाइम फ्रेम लगाओगे एंड उसके बाद में वहां पे आप ग्यारह बजे वाली कैंडल को देखोगे कि वो कैंडल कहां चल रही थी, जो वहां, जहां पे भी वो कैंडल चल रही होगी उसके आगे का आप प्राइस देखोगे एंड आप मुझे बता दोगे कि कल बैंक निफ्टी का ग्यारह बजे ये प्राइस चल रहा था। तो इसलिए यहाँ पे जो कैंडल्स है वो यूज क्यों होती है, ट्रैक मार्केट प्राइसेस। सेकंड चीज डेली मोमेंटम। मार्केट में मैं अगर आपसे पूछता हूं कि इस चार्ट में मुझे बताओ, इस चार्ट में मुझे बताओ सबसे बड़ा मोमेंटम कब आया है, तो आप बोलोगे इस वाली कैंडल में सबसे बड़ा मोमेंटम आया। अब ये मुझे कैसे पता लगा कैंडल्स को देख के? तो बेसिकली कैंडल्स की परिभाषा इतनी है, और ये मैंने आपको इसलिए बता दिया जितने लोग भी बिगिनर हैं वो सीख जाएं। अब हम इन कैंडल्स को किस तरीके से यूज करेंगे? देखो कैंडल अगर आप सीख गए ना तो कैंडल से आप मार्केट के प्राइस को प्रिडिक्ट कर सकते हो, मार्केट के प्राइस को प्रिडिक्ट प्रिडिक्ट कर सकते हो बिकॉज़ यहाँ पे काफी ज्यादा कैंडल्स होती है जो बुलिश कैंडल होती है, काफी ज्यादा कैंडल होती है जो बियरिश कैंडल होती है। जैसे अगर आप देखोगे ये एक बुलिश कैंडल है, इस कैंडल के आने के बाद में प्राइस बिल्कुल ऊपर ऊपर सस्टेन कर रहा है। तो ये क्यों सस्टेन कर रहा है? Because of this candle. अगर आप यहाँ पे देखते हो ये ट्रेंड लाइन आ रही है, ट्रेंड लाइन पे तीन ही कैंडल बनी है। जब ये तीन कैंडल बनी है तो उसके बाद में देखो प्राइस नीचे आया है क्योंकि ये बेरिश कैंडल थी। तो अगर आप कैंडल्स को पढ़ना सीख जाते हो तो आप बुलिश बियरिश कैंडल को फाइंड आउट कर लोगे। अब बिना किसी देरी के हम आ जाते हैं अपने किस पे, हम आ जाते हैं अपने फॉर्मेशन ऑफ कैंडल पे कि कैंडल बनती कैसे है। सबसे पहले आपको दो तरीके की मार्केट में कैंडल मिलेगी, एक तो मिलेगी रेड कलर की, एक मिलेगी आपको ग्रीन कलर की। अब आपको अगर रेड कलर की कैंडल मिल रही है, आपको वहां पे ये सोच लेना है कि उस टाइम पे जो प्राइस था वो नीचे आया था। जहां पे भी आपको ग्रीन कैंडल दिखे उसका मतलब ये होता है कि उस टाइम पे प्राइस ऊपर गया था। अब ऊपर जाएगा तो नीचे से ऊपर जाएगा, और अगर वो नीचे आया था तो वो ऊपर से नीचे आएगा। बिल्कुल एकदम वर्ड को अपने दिमाग में क्लियर रखना। अब मान लो अगर मेरे को कहीं पे रेड कैंडल देखने को मिल रही है, मेरे को कहीं पे रेड कैंडल देखने को मिल रही है, उसका मतलब ये हुआ कि उस टाइम पे, उस टाइम पे प्राइस कहीं ऊपर चल रहा था, प्राइस मान लो दस रुपए पे चल रहा था, और फिर वो रेड कैंडल इसलिए बनी है क्योंकि वो दस रुपए से प्राइस कहां पे आया है, नीचे आया है। फॉर एग्जांपल वो आठ पे आया, इसलिए वो रेड कैंडल बनी है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपको रेड कैंडल मिलती है तो उसका ओपन जो होगा वो ऊपर होगा, जो क्लोज होगा वो नीचे होगा, ठीक है। फिर यहाँ पे ग्रीन कैंडल है, ग्रीन कैंडल का मतलब है कि हरा बना, यानी कि नीचे से ऊपर गया प्राइस। तो फॉर एग्जांपल प्राइस पहले दस पे चल रहा था और वो ग्रीन कैंडल बनी है, इसका मतलब ये है कि प्राइस अब ऊपर गया है, तो इसका मतलब वो मान लो बारह पे क्लोज हो जाता है। तो इसलिए यहाँ पे जो इस कैंडल का ओपन होगा वो नीचे होगा, क्लोज जो होगा वो ऊपर होगा। इतना आपको समझ में आ गया। उसके बाद में ये जो बीच में आपको ऐसे ऐसे कलर भरा होगा, बिल्कुल ग्रीन कलर, यहाँ पे बिल्कुल रेड कैंडल आपका भरा होगा। तो जो ये बॉडी होती है ना, इसको हम बोलते हैं बॉडी। तो ये जो अंदर वाला पार्ट हो गया इसको बोलते हैं बॉडी। बट यूजुअली आपको कैंडल ऐसे देखने को नहीं मिलती। आपको कैंडल किस तरीके से देखने को मिलती है मैं आपको दिखाता हूं। आपको कैंडल देखने को मिलती है कुछ इस तरीके से, यानी ये अंदर वाला पार्ट तो बॉडी होती है और ये ऊपर ना विक भी है। तो इस विक का क्या मतलब है वो समझो। तो फॉर एग्जाम्पल ऐसा तो होता नहीं है कि प्राइस मान लो दस पे ओपन हुआ और दस से एकदम से बारह चला गया, नहीं। प्राइस क्या होता है, प्राइस फ्लक्चुएट होता है। प्राइस पहले यहाँ पे दस दस रुपए पे ओपन हुआ होगा, फिर वो ग्यारह रुपए पे गया होगा, फिर वो बारह गया होगा, फिर उसके बाद में वो प्राइस नीचे आया होगा, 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 फिर वो आठ आया था लेकिन वो और भी नीचे आया, मान लो वो सात भी आया था, छह भी आया था। तो जितना वो लो नीचे लगाएगा वो हो गया उसका लो, जितना वो हाई गया था वो हो गया उसका हाई। लेकिन यहां पे तो ये डंडी बनी है, यहां पे ये बॉडी बनी है, क्यों? क्योंकि ये जो ओपन होता है, क्लोज होता है, उसके बीच में ही प्राइस रहा है, लेकिन जो ये जितना नीचे गया था वो उसका लो हो गया, जितना ऊपर गया था वो उसका हाई गया था। फॉर एग्जाम्पल आप इसको ऐसे समझ सकते हो, आपको मैं अच्छे से समझा देता हूं, इसको थोड़ा छोटा करके साइड में कर देते हैं, आपको दिखाता हूं। मान लो अगर ये है कि आपका जो प्राइस है, आपका जो प्राइस है वो दस रुपए से स्टार्ट होता है, उसके बाद में जाता है वो बारह रुपए, उसके बाद में जाता है वो तेरह रुपए, उसके बाद में आ जाता है वो ग्यारह रुपए, उसके बाद में जाता है वो चौदह रुपए, उसके बाद में आ जाता है वो तीन रुपए, उसके बाद में आ जाता है दो रुपए, और फिर वो क्लोज कर जाता है दोबारा, सॉरी क्लोज कहाँ करता है, क्लोज कर जाता है आपका वो दोबारा सात रुपए। तो मुझे ये बताओ इसे कैंडल कैसे बनेगी, एकदम बिल्कुल बारीक से समझना, क्योंकि इससे आसान तरीके से आपको कोई सिखा ही नहीं सकता है, मैं गारंटी देके आपको बता सकता हूं। अब देखो सबसे पहले अपना स्टार्ट कहां पे होता है, दस रुपए पे होता है, तो ये हो गया दस रुपए, ठीक है। फिर वो जाता है ऊपर, ये गया बारह रुपए, ठीक है। फिर वो गया और ऊपर, जैसे यहां पे दस था, बारह गया, तेरह गया, देन वो नीचे आया ग्यारह पर, देन वो चौदह गया, फिर चौदह से वो एकदम से आ गया तीन, फिर वो दो, और वो क्लोज कहां पे हो गया सात पे। तो अब जो ओपन हुआ था वो तो हुआ था दस पर, और जो क्लोज हुआ है वो कहां पे हुआ है सात पर। तो ये जो क्लोज और जो है ना ये हो जाएगा बॉडी, और ये कौन से कलर की बॉडी होगी मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर दो, क्योंकि दस पे प्राइस ओपन हुआ था, सात पे आ गया, तो मुझे ये बताओ कमेंट सेक्शन में कि ये कौन से कलर की बॉडी होगी। और अब जो ये ऊपर जो नीचे गया था ना, दिस इज विक. तो अगर आप मेरे से बोलोगे इसका हाई क्या है, तो हाई है इसका चौदह और इसका लो है दो। तो इस तरीके से कैंडल का फॉर्मेशन होता है। और इतनी आसान भाषा में अगर आपको कोई कैंडल फॉर्मेशन सिखा दे तो मुझे बता देना, बिकॉज मैंने भी आपकी तरह स्टडी करी है, मेरे को आज तक किसी ने नहीं सिखाया कैंडल फॉर्मेशन। अब हम बिना किसी देरी के आ जाते हैं अपने सेकंड पार्ट पे। अपना सेकंड पार्ट है टाइप्स ऑफ कैंडल, कितने प्रकार की कैंडल होती है। तो देखो अगर आप कैंडल के प्रकार देखोगे तो वैसे तो बहुत होती है, तीस से चालीस प्रकार की कैंडल होती है, बट यूजुअली हम किस तरीके से अपनी कैंडल को रखें, तो देखो टाइप्स ऑफ कैंडल में तीन तरीके की कैंडल बटी जाती है। एक तो होता है बुलिश, जो कि आपको यह बताती है कि यहां से प्राइस ऊपर जाएगा। एक होती है न्यूट्रल, इसका मतलब ये होता है कि प्राइस यहां से ऊपर भी जा सकता है, नीचे भी जा सकता है और मार्केट साइडवेज हो सकता है। उसके बाद में एक कैंडल होती है जो होती है बियरिश कैंडल, ठीक है। अब एक चीज अपने दिमाग में खोल लो, जो रेड कलर की कैंडल होगी, जो रेड कलर की कैंडल होगी वो कौन सी होगी, बियरिश। जो ग्रीन कलर की कैंडल होगी वो कौन सी होगी, बुलिश। अब न्यूट्रल कौन से कलर की कैंडल होगी, ये यूजुअली आपको ब्लैक कलर की भी दिखती है, ग्रीन कलर की भी दिखती है और रेड कलर की भी दिखती है। अब इन कलर से हम सिर्फ ये नहीं पता लगा सकते कि ये बुलिश है बेरिश है, हमें उनके टाइप्स देखने पड़ेंगे। अब अगर आप टाइप सर्च करते हो, मैं एक मिनट के लिए आपको यहाँ पे, अ, गूगल पे लेके चलता हूं, देन आपका माइंड खुलेगा कि हमारा ये कितने तरीके की कैंडल्स आपके आगे देखने को मिलती है। तो यहाँ पे मैं गया गूगल पे और यहाँ पे मैं लिखूं types, types of candle, because जितना मैं आपको यूजुअली करके दिखाऊंगा ना एकदम सिंपल चीज, उतना ही आपके लिए आसानी होगी। अदरवाइज आप बोलोगे अंकुश ये कहां से ले आया। तो अब देखो जैसे ही मैं गया यहाँ पे टाइप्स ऑफ trading सर्च करने, तो यहाँ पे इतनी तरह की कैंडल आ गई। तो आप इस वाले चार्ट को देख लो, इस वाले चार्ट को देख लो, ये जो है ये है क्या, ये आपको दिखा दिया types of trading, but actual में ये क्या है मैं बताता हूं। अगर ये बड़ी कैंडल बन रही है, बिल्कुल बड़ी, इसको हमने बोल दिया माराबोजू, ठीक है, इस तरीके से जापानीज वर्ड होते हैं ये। तो जितने भी ये बड़ी कैंडल हो गई जिसकी कोई भी विक नहीं होती, यानी कि जैसे ही वो 10 पे ओपन हुआ वैसे ही वो 20 पे गया और 20 पे उसने क्लोज कर दिया, इसका मतलब है ये बहुत बुलिश कैंडल है। जिसमें विक नहीं होती उसको बोल देते हैं मारू मारूबोजा कैंडल, और ये एक अच्छी कैंडल होती है। उसके बाद में आ जाती है ये वाली कैंडल। ये कैंडल किस तरीके से कैंडल मानी जाती है, इनको हम बोलते हैं बिल्कुल नॉर्मल कैंडल, जो आपकी बॉडी से छोटी जिसकी भी विक होगी, यानी ये आपकी बॉडी है, इतनी विक ऊपर इतनी विक नीचे है, इसको हम बोलते हैं नॉर्मल कैंडल, ये ज्यादा एग्जिस्ट नहीं करती। देन आता है मार्केट में ये वाली कैंडल, इसको हम बोलते हैं इन्वर्टेड हैमर, यानी कि ये उल्टे हथौड़े जैसे दिखती है। अब ये क्या है, ये है तो बियरिश, है तो बुलिश, बट ये यूज कहां पे आ रही है वो मैटर करता है, जो कि मैं आपको अगली वीडियो में, आगे आने वाली वीडियो में बता दूंगा, because demand and supply एक गेम होता है। फॉर एग्जांपल आप बोल रहे हो कि मैं सप्लाई पे जाके अगर आपको कोई नेगेटिव पैटर्न मिल रहा है तो वो तो सेलिंग के लिए हो गया, बट सप्लाई पे जाके अगर आपको कोई पॉजिटिव पैटर्न मिल रहा है तो वो कोई अच्छा पैटर्न नहीं होना। तो इसका मतलब ये है कि कैंडल्स के साथ साथ में वो कैंडल्स फॉर्म कहां पे हो रही है वो भी बहुत ज्यादा जरूरी होता है देखने के लिए। बट उसके लिए टेंशन मत लो, दिमाग में उतना ही अभी रखो जितना मैं सिखा रहा हूं। आपको हर चीज सिखाऊंगा इस चैनल पे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। बस आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो। अभी तक हमने ये समझ लिया। फिर ये आ गई स्पिनिंग टॉप। इसमें क्या है, विक तो बड़ी है, विक तो बड़ी है और बॉडी यहाँ पे छोटी है। ये कैंडल आ जाती है न्यूट्रल। जहां पे भी आपको ये कैंडल दिखेगी उसका मतलब ये है कि प्राइस खुद कंफ्यूज है कि मैं जाऊं कहां पर। उसके बाद में ये आता है डोजी। इसमें क्या होता है, ये ब्लैक कलर की आपको डोजी दिखेगी, यानी कि प्राइस दस रुपए पे ओपन हुआ, ऊपर भी गया नीचे भी गया, लेकिन क्लोज वो दोबारा दस रुपए पे हो गया, तो वो हो गया डोजी कैंडल। और ये भी किसमें आती है, न्यूट्रल में आती है। न्यूट्रल में दो कैंडल आती है, डोजी एंड अपनी उस तरीके से। फिर आता है अपना dragon fly doji. Dragon fly doji क्या होता है आपको मैं बताता हूं। फॉर एग्जाम्पल कोई प्राइस पहले दस पे ओपन हो गया, नीचे आता गया, नीचे गया, नीचे गया, नीचे गया, जब उसकी कैंडल की क्लोजिंग होने वाली थी ना, फिर वो फटाक से ऊपर जाता है और अपने दस से ऊपर ही क्लोज करता है। जैसे दस से मान लो ग्यारह पे क्लोज करा, बारह पे क्लोज करा, तो ये कैंडल कैसे बनेगी, कुछ इस तरीके से कैंडल बनेगी। इसको हम बोलते हैं dragon fly doji. Again this is very bullish candle. तो ये होते हैं कैंडल्स के टाइप। अब अगर आप इन्हीं को रेड में कर, कन्वर्ट कर देते हो तो ये सेम आपको रेड में देखने को मिल जाएंगे। बस फर्क क्या होगा, ग्रीन वाले का मतलब है प्राइस नीचे से ओपन हुआ है ऊपर गया है, रेड वाले का मतलब ये है कि प्राइस ऊपर से आया नीचे गया है। बियरिश आपको जितनी भी रेड कलर की कैंडल होगी वो ज्यादा बियरिश मिलेगी। बुलिश कैंडल कौन से मिलेगी, जो आपको ग्रीन कैंडल मिलेगी। अब अगर आपको मैं थोड़ा इसको अच्छे से और सिखाऊं तो देखो एक चीज और ध्यान में रखो, आप भी आप कलर को देख के सीखोगे तब भी आपसे होगा। आप बिगिनर हो, आप बिल्कुल शुरुआत करो तो आपको कलर से ही याद रहेगा। जब आप कलर से एकदम सीख जाओगे उसके बाद में आपके आगे आएगा हैमर कैंडल, आपके आएगा मारुबोजो कैंडल, फिर आपको अभी तो ये एक कैंडल है, फिर आपको डबल candle पैटर्न मिलेंगे, फिर आपको ट्रिपल candle पैटर्न मिलेंगे। फॉर एग्जांपल बुलिश एंगल्फिंग है तो ये बुलिश एंगल्फिंग होती है, फिर मान लो बियरिश एंगल्फिंग है तो ये आपकी बियरिश एंगल्फिंग होती है। सेम दिखने में है बट इनका काम अलग होता है। लेकिन सबसे पहले अगर आप एक बिगिनर हो तो आपको पहले ये याद करना आना चाहिए। अगर आप बोलोगे कि हाँ ankush भाई हमें ये आते हैं, देन कमेंट करो, आपके लिए मैं Double candle and triple candle वाले जो candlesticks पैटर्न होते हैं उनके ऊपर वीडियो लेके आऊँगा। अभी वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो रही है, इस वीडियो को मैं बिल्कुल शुरुआती बंदे के लिए रखना चाहता हूँ, इसलिए वीडियो में जुड़े रहो। और अगर आप वीडियो में यहाँ तक आए हो तो बस ये लास्ट पार्ट रहता है, उसके बाद में आपको ये वाला मेथड ही बता दूँगा कि आप कैसे स्टॉक को निकाल सकते हो जिस जो भी आपको पैटर्न वहां पे चाहिए। अभी टाइम फ्रेम क्या होता है? टाइम फ्रेम सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग चीज होती है अपनी candlesticks में। देखो, अगर आपने टाइम फ्रेम लगा रखा है कैंडल का पांच मिनट, पांच मिनट, इसका मतलब ये हुआ कि जो आप एक कैंडल जो वो देख रहे थे ना, एक कैंडल जो आप देख रहे हो वो कितने मिनट का डाटा बता रही है? पांच मिनट का। यानी कि पांच मिनट के अंदर मान लो अभी दस बजे वो ओपन होती है, दस बजे एक कैंडल ओपन हो रही है, तो अब इसको क्लोज होना पड़ेगा दस बज के पांच मिनट में, बिकॉज मैंने जो टाइम फ्रेम लगा रखा है वो पांच मिनट का लगा रखा है। अब वो ऊपर जाएगी, पांच मिनट जैसे उसकी खत्म हो जाती है वो यहाँ पे क्लोज कर देगी और ये इसका ओपन हो गया। अब फॉर एग्जाम्पल मेरे को यहाँ पे टाइम फ्रेम मैंने शिफ्ट कर दिया यहाँ पे वन आवर का, तो मेरी जो एक कैंडल होगी, मेरी जो एक कैंडल होगी वो ओपन हो जाएगी मान लो दस बजे, ठीक है, तो वो क्लोज कब होगी? ग्यारह बजे। तो बस इतना ही सिंपल काम है टाइम फ्रेम का कि अगर आपने मान लो टाइम फ्रेम लगा रखा है यहाँ पे वन डे का कि मेरे को एक दिन का डाटा दिखे, तो मार्केट ओपन कब होती है? सुबह नौ पंद्रह पर। मार्केट बंद कब होती है? तीन तीस पर। तो मार्केट में एक दिन का डाटा एक कैंडल बताएगी, तो मार्केट में जो ओपन होगा वो कब बनेगा? नौ पंद्रह पर, और जो क्लोज होगा वो कब बनेगा? तीन तीस पर। And one more thing, without candle closing, किसी भी कैंडल के क्लोजिंग के बगैर आप ये नहीं प्रेडिक्ट कर सकते कि वो कैंडल पॉजिटिव है या फिर नेगेटिव है। बिकॉज मान लो आपने पूरे दिन देखा नौ बजे पंद्रह से लेकर आपने तीन बजे तक देख लिया कि कैंडल जो है वो ऊपर जा रही थी और बिल्कुल बुलिश बन रही है, बट जो आखिरी के तीस मिनट है उस तीस मिनट में बिल्कुल नेगेटिव मोमेंटम आ जाता है, तो वही कैंडल आपकी कैसी बन जाएगी? अगर मान लो नेगेटिव कैंडल है, आप पहले ऊपर बन रही थी, अब वही कैंडल आपकी कुछ इस तरीके से ही बन सकती है। तो विदाउट कैंडल क्लोजिंग आप ये नहीं प्रेडिक्ट कर सकते कि मार्केट में किस तरीके की कैंडल फॉर्म हो रही है। तो इसलिए आपको जो भी आप ट्रेड करो, आप चाहे स्विंग ट्रेड करो, आप चाहे कोई भी तरीके की ट्रेड कर लो, इंट्राडे ट्रेड कर लो, स्कैल्पिंग ट्रेड कर लो, हमेशा कैंडल क्लोजिंग बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है अगर आप candlesticks trading करते हो तो। तो यहां से हमने सारी चीज समझ ली। अब एक बार मैं आपको टाइम फ्रेम किस तरीके से दिखता है मार्केट में वो भी दिखा देता हूं चार्ट्स पे ले जाकर। अब आ चुके हैं हम चार्ट पर। अब यहाँ पे आपको ना ऊपर ऑप्शन मिलता है टाइम फ्रेम सिलेक्ट करने का। तो फॉर एग्जांपल यहाँ से मैं टाइम फ्रेम पे गया, मैंने पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम कर दिया। अब जो एक कैंडल जो यहाँ पे एक बार जो शो हो रहा है ये कितने का है? पंद्रह मिनट का है। तो जैसे कि मान लो ये वाला है लास्ट कैंडल, अब लास्ट कैंडल इसमें रेड बनी है। लास्ट कैंडल की ओपनिंग कब हुई थी? तीन पंद्रह पर, और इसकी क्लोजिंग कब होगी? तीन तीस पर। तो अगर मैंने जो अभी आपको सिखाया है, अगर आप उस सिखाने वाले के अकॉर्डिंग चलते हो तो देखो इस कैंडल में ओपन कहां हुआ है?
इस कैंडल में ओपन हुआ है यहाँ पर और ये रेड कैंडल है इसलिए इसका क्लोज हुआ है यहाँ पर। देन ये और भी नीचे आया था और ये और ऊपर भी गया था, तो ये जो ऊपर गया था ये इसका हाई हो गया और जो ये नीचे आया था ये इसका लो हो गया। विदाउट कैंडल क्लोजिंग आप ये नहीं पता लगा सकते कि ये कौन सी कलर की कैंडल होने वाली है। अब जैसे मान लो ये तो मैं लगा दिया 15 मिनट का टाइम फ्रेम, अब यहां से गया मैं और यहां पे जाने के बाद में मैंने कर दिया मान लो एक वन डे का टाइम फ्रेम कर दिया कि एक दिन का डाटा बताओ, या फिर आप वन वीक का भी लगा सकते हो कि एक हफ्ते में बैंक निफ्टी ने क्या किया है वो भी आपको पता लग जाएगा। तो देखो आपको एक कैंडल आपने यहाँ पे वन वीक के लगा दी, अब आपको यहाँ पे इजीली पता लग रहा है कि वन वीक में क्या हो रहा है। वन वीक में एक कैंडल थी जिसका ओपन यहाँ पे हुआ है, क्लोज इसका यहाँ पे हुआ है। अब क्लोज हुआ है नहीं हुआ है, मुझे ये चीज आप बताओ कि ये क्लोज है या नहीं है, क्योंकि वन वीक है। अब एक वीक कहां से कहां चलता है आपको वो दिखाता हूं। सबसे पहले आप गए बैक गए, आपने इस कैंडल पे क्लिक करा, आपको नीचे इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। 9 सितंबर, 9 सितंबर पे ये कैंडल ऑन हुई है, यानी कि बनी है। अब ये क्लोज कब होगी वो आपको पता कैसे पता लगेगा। अब जैसे आप इससे पिछले वाली कैंडल देख लो, 2 तारीख को ये ओपन हुई थी, 2 में आप 7 दिन कौन से ऐड करोगे? मुझे यहाँ पे कमेंट सेक्शन में आंसर चाहिए कि आप 7 दिन कौन से ऐड करोगे, जो नॉर्मल दिन होंगे या फिर trading सेशन वाले दिन होंगे। मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर चाहिए और आपके आगे आंसर है पिछली वाली कैंडल 2 तारीख को बनी थी और उसके बाद में वो अगली वाली कैंडल 9 तारीख को बनी है। फिर उसके बाद में देखो 26 तारीख को बनी थी और आप ये वाली कैंडल देखो 19 तारीख को बनी थी। अब 19 तारीख के बाद में अगली कैंडल कब बनी है? 26 तारीख को। तो सिंपल सा आंसर है कि अगर आप 19 में 7 ऐड करोगे तभी 26 तारीख को अगली कैंडल बनी है। तो जब भी 7 दिन आपको हो जाएंगे आपकी कैंडल यहाँ पे क्लोज हो जाएगी। तो जैसे कि अभी मान लो 9 सितंबर को ये बनी है, तो 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 तारीख को एक नई कैंडल बनेगी। तो इस कैंडल की अगर मैं आपसे पूछूं क्लोजिंग कब है, तो 14 तारीख को इसकी क्लोजिंग आएगी। और आज क्या डेट है? आज है 14 तारीख, यानी कि एक हफ्ता इस कैंडल को क्लोजिंग हो चुकी है। अब इस कैंडल की क्लोजिंग हमें कहां मिली है? ऊपर मिली है। तो अब इस कैंडल की क्लोजिंग अपने को यहां मिली है, तो अब जाके हमें पता लगेगा कि हाँ ये जो वीक था ये पूरा बुलिश था। होपफुली आप लोग वीडियो में समझ रहे होंगे कि किस तरीके से मैं आपको टाइम फ्रेम समझाया, किस तरीके से मैंने आपको candlesticks पैटर्न बता दिया। इस वीडियो में अगर आपको कोई भी डाउट है अभी तक तो just let me know in the comment section, because ये चीज नई भी हो सकती है काफी लोगों के लिए एंड काफी लोगों के लिए बहुत पुराना भी हो सकता है। तो मुझे कुछ भी आइडिया नहीं है आप लोगों के किस तरीके से कमेंट आएंगे, तो प्लीज अच्छे कमेंट करना, कुछ पूछना है पूछ सकते हो। नेक्स्ट वीडियो बहुत शानदार आने वाली है। इस पूरे यूट्यूब चैनल पे आपको स्टॉक trading से लेकर स्विंग trading से लेकर बैंक निफ्टी, निफ्टी हर तरीके की trading के ऊपर गाइड किया जाता है और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, एक भी रुपया आपसे चार्ज नहीं किया जाता। और आप अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हो तो आप मेरा फ्री वाला टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहीं से ज्वाइन करना, अदरवाइज आप कहीं ट्रैप हो जाओगे। और साथ में आप मेरा यूट्यूब चैनल है इसको सब्सक्राइब कर सकते हो, हमारे साथ जुड़ सकते हो। और जो मैंने आपको वादा किया था वीडियो की शुरुआत में कि मैं आपको एक ऐसा प्लेटफॉर्म बताऊंगा जहां से आप पता लगा सकते हो कि ये जो candlesticks पैटर्न है, ये जो चार्ट पैटर्न है, ये कौन से उसमें बन रहा है। तो उस प्लेटफॉर्म का नाम है स्कैन एक्स एंड इसके ऊपर मैंने डेफिनेटली एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है, आप इस वीडियो को जाके वॉच आउट कर सकते हो। स्कैन स्कैन एक्स इस प्लेटफॉर्म का नाम है, आप इसको लैपटॉप में, पीसी में, फोन में भी यूज कर सकते हो। तो अगर आप चाहते हो कि स्कैनएक्स के ऊपर मैं अच्छे से वीडियो बनाऊं दोबारा, तो सबसे पहले आप candlesticks को पूरा सीखो, चार्ट पैटर्न को पूरा सीखो एंड उसके बाद में मैं आपको स्टॉक सिलेक्शन करके दिखाऊंगा टेक्निकल लेवल्स पर। बाकी thank you for watching this video. Video कैसी लगी जरूर बताना। मिलते हैं इसी नेक्स्ट पावरफुल वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।